अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है जी सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो वीडियो का टाइटल देख के वीडियो का अंदाज़ा तो हो गया होगा कि आज की वीडियो किस टॉपिक के बारे में होने वाली है। तो हमेशा आप लोग रिक्वेस्ट करते रहते हैं मुझसे कि हमारे सामने अनबॉक्सिंग किया करें और Daraz से जो भी शॉपिंग करें हमारे साथ शेयर कर दिया करें, क्योंकि बहुत सी अफोर्डेबल डील्स चल रही होती हैं और अफोर्डेबल चीज़ें भी मिल रही होती हैं, तो वो हमारी हेल्प हो जाती है। अच्छा, मैंने कोई बहुत खास शॉपिंग नहीं की, कुछ चीज़ें जो ज़रूरत की चाहिए थी सिर्फ वही मंगवाई हैं। कुछ किचन की चीज़ें थी और कुछ एक दो चीज़ें मुझे अपने लिए चाहिए थी वही मंगवाई हैं। तो मैंने कहा था सारे पार्सल एक दफ़ा इकट्ठे हो जाएँ, आप लोगों के सामने फिर अनबॉक्सिंग करूँगी और आप लोगों के सामने सारी वीडियो बनाऊंगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। सब चीज़ों के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगी और आपके पास भी वही चीज़ आएगी जो मैंने ऑर्डर की हुई थी। मैं रिव्यूज़ देख के हर चीज़ देख के फिर ही मैं कुछ बाय करती हूँ, ऐसे रैंडमली कभी मैं कुछ बाय नहीं करती। पहले हमेशा मैं भी रिव्यू चेक करती हूँ फिर जाके लेती हूँ। तो चलिए आए जी, करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट।
अच्छा जी, तो अभी हम लोग कर लेते हैं अनबॉक्सिंग। और मेरी आवाज़ थोड़ी सी आपको आज ख़राब लग रही होगी क्योंकि मेरा गला जो है वो थोड़ा सा ख़राब है, तो उसके लिए थोड़ी सी जी माजरत। पहले सारे पार्सल जो है वो मैं कलेक्ट कर लेती हूँ और फिर एक एक करके अनबॉक्सिंग करते हैं। आप लोगों का बड़ा गला शिकवा रहता था, आप हमारे सामने अनबॉक्सिंग किया करें ताकि हमें पता चले कि किस तरीके से जो है वो चीज़ें सही से पैक होके आती हैं नहीं। तो मैंने कहा ठीक है जी, दो तीन दिन से मुझे पार्सल रिसीव हो रहे थे तो मैंने सारे कलेक्ट करती गई। और यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक Ballon stand मंगवाया था। प्राइस यहाँ पे आपको सारी प्रोडक्ट्स की स्क्रीन पे शो हो रही होगी। अच्छा, मेरा ये Ballon stand पहले भी मंगवाया था लेकिन वो मेरी कज़न लेगी तो मैंने इसको री ऑर्डर किया क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। उसके अलावा मुझे अपना जो ये पैक करना था हॉस्पिटल बैग, और उसके लिए मैं चाह रही थी कि एक अच्छे से कंफर्टेबल से स्लीपर्स मिल जाएं जो मुझे बाद में भी काम है। वाइट वाली शीट फिर मैंने नीचे से उठा दी थी क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो रही थी और मेरे लिए अकेले वीडियो शूट करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है, तो फिर मैंने इसी तरीके से वीडियो शूट करना ठीक समझा। तो ये स्लीपर्स बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल थे और पिंक कलर के थे। इसमें और भी कलर अवेलेबल थे लेकिन मुझे पिंक अच्छा लग रहा था तो फिर मैंने ये मंगवा लिया। मुझे बहुत ही पसंद आए जब मैंने क्वालिटी भी अभी अपने पास देखी। उसके अलावा मुझे ये चाहिए था। इसको आप कहीं भी जो है वो स्टिक ऑन कर सकते हो, चाहो तो अपने वॉशरूम में रख लो, चाहो तो कहीं भी लगा लो। तो मुझे एक ये चाहिए था और अच्छी प्राइस में लगा हुआ था तो मैंने लगा लिया। किचन वगैरह में भी आप इसको जो है वो इसके साथ स्टिकर हैं, इसके साथ आप लोग जो है वो लगा सकते हो जहाँ भी आपको ज़रूरत हो वहाँ पे। और प्राइस भी अच्छी है और एज़ वेल एज़ चीज़ जैसे पैक होके आती है बहुत सिक्योरली पैक करके भेजते हैं। उसके अलावा ये वाला पार्सल खोलते हैं तो इसमें कुछ किचन की चीज़ें भी आपको इस दफ़ा नज़र आएंगी क्योंकि हमें अपने किचन के लिए कुछ चीज़ें चाहिए थी तो वो भी मैंने साथ ही फिर ऑर्डर कर ली थी। तो ये वाला भी हमने किचन के लिए ऑर्डर किया था। इसको भी आप कहीं पे भी स्टिक कर सकते हो। इसके साथ भी इस तरीके का जो है ना वो स्टिकर आया है। ये किचन में जो है वो यूज़ करने के लिए है। इसमें आप कुछ भी जो है वो स्टोर वगैरह कर सकते हो। तो जब किचन में स्टिक वगैरह करूँगी, लगाऊंगी, तो मैं आप लोगों के साथ इंशाअल्लाह ताला वीडियो भी शेयर कर दूँगी, किसी व्लॉग में दिखा दूँगी।
Then जी ये तो कुछ चीज़ों की अनबॉक्सिंग हो गई, फिर कर लेते हैं नेक्स्ट अनबॉक्सिंग। अच्छा, मैंने ये पार्सल पहले नहीं खोले हुए थे तो मैं भी इतनी ज़्यादा आप लोगों के साथ साथ एक्साइटेड थी, देखूँ अभी क्या है अभी क्या है, क्योंकि आइडिया नहीं था ना कि कौन से बॉक्स में कौन सी चीज़ होगी। तो इसमें थी कैंडल्स और ये फोर पीसीस का सेट था, इसमें फोर कैंडल्स थी और ये थी जैस्मीन में। इसमें और भी बहुत सारे फ्लेवर्स जो हैं वो अवेलेबल हैं, तो आप लोग चेक कर सकते हो। मैंने ये वाली ऑर्डर की थी, जब आप लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको और भी जो है वो देखने को मिल जाएंगी। तो मैंने फोर मंगवाई थी, किचन में भी रख सकते हो, रूम वगैरह में भी। तो मैंने कहा था कि चलो वीडियोज़ या पिक्चर अक्सर लेनी होती है ना, तो उस पर साइड पे जल रही हो तो बहुत ही जो है वो प्यारी लगती है और फ्रेगनेंस भी बहुत अच्छी है। ठीक हो गया जी, नेक्स्ट पार्सल अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये मैंने मंगवाया था Chopper, क्योंकि हमारा जो Chopper था वो बिल्कुल ख़राब हो चुका था। इसके मैंने बहुत अच्छे रिव्यू सुने थे और आगे आ रहा है रमज़ान, तो रमज़ान में अक्सर कुछ बनाना होता है, रेसिपीज़ वगैरह करनी होती हैं, रिकॉर्ड भी करनी होती हैं, तो इससे बड़ी जो है वो हेल्प मिल जाती है। इस रमज़ान तो खैर मैं नहीं बना पाऊँगी, लेकिन अम्मी की हेल्प हो जाएगी। तो इसमें जी फाइव ब्लेड्स लगे हुए हैं, इजीली आप कुछ भी इसमें जो है वो चॉप कर सकते हो और ये बहुत ही अच्छा है। इसके ब्लेड्स जो हैं वो बहुत अच्छे, जो मेरे पास पहले था उसके ब्लेड्स बिल्कुल ख़राब हो गए और बिल्कुल भी अच्छी क्वालिटी के नहीं थे वो। तो ये असेंशियल चीज़ें हैं जो मुझे चाहिए थी और किचन के लिए ही ज़्यादा सामान के ऑर्डर किया है, क्योंकि किचन में आपको पता है कि जितनी भी चीज़ें मंगवा लो उतनी ही कम है और ये भी किचन के लिए ही मैंने मंगवाया था। अच्छा, इनकी प्राइसेस मुझे सही लग रही थी सबकी, तो इसीलिए फिर मुझे जो जो किचन के लिए नज़र आया मैं ऑर्डर करती गई। इसको आप ओवन के ऊपर भी रख सकते हो, किचन में कहीं भी रख सकते हो, ऊपर भी इसके सामान आ जाएगा और नीचे भी आप सामान जो है वो रख सकते हो। लाइक इसकी जो लिड है इसके ऊपर भी रख दें और नीचे भी रख दें। तो ये भी जब मैं किसी व्लॉग में आप लोगों को दिखा दूंगी कि मैंने इसको किस तरीके से यूटिलाइज़ किया है। लाजमी नहीं है किचन में यूज़ हो, इसको आप जो है वो अपने रूम में भी रख सकते हो और अगर रूम में कोई चीज़ वगैरह डेकोरेट वगैरह करनी हो तो इसके ऊपर कोई भी शोपीस वगैरह भी आप रख सकते हो, बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा, उसके अलावा ये वाला पार्सल था और मैं बड़ी हैरान थी कि इतना लंबा ये क्या चीज़ है, इतना मतलब बड़ा सा पैकेज है, लंबा भी है काफ़ी ज़्यादा, तो इसमें क्या होगा। तो फिर मुझे याद आया कि अच्छा मैंने ये भी ऑर्डर किया था। इसमें आप Socks वगैरह या कुछ भी जो है वो रख सकते हो, स्टोरेज बॉक्स कह लें। और ये अच्छी क्वालिटी का था, रीज़नेबल भी था। इसमें आप सारे जो है वो Socks वगैरह रख सकते हो। मैंने मंगवाया था बेसिकली बेबी की वार्डरोब के लिए कि इसमें सारे Socks मिटन्स वगैरह जो है मैं रख दूँगी और ऊपर से इसकी जो है वो लिड बंद हो जाएगी। अगेन सारी चीज़ें जब जब मैं जैसे जैसे यूज़ करूँगी वो आप लोग मेरे डेली के व्लॉग्स तो देखते रहते हो, तो मैं साथ साथ वो आप लोगों के साथ शेयर कर दिया करूँगी कि मैंने कौन सी चीज़ को किस तरीके से जो है वो यूज़ किया है। उसके अलावा एक ये नॉन स्टिक का चम्मच चाहिए था, अक्सर हम नूडल्स वगैरह बनाते हैं, उसके लिए निकालने के लिए आसानी जो है वो हो जाती है और ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी में था। और उसके अलावा ये था रग। अच्छा, मेरे पास ये रग नहीं था वाइट कलर का, और ये मुझे बहुत टाइम से चाहिए था।
क्योंकि अक्सर पिक्चर वगैरह लेनी होती है शूट करने के लिए कोई ना कोई आपको होता है कि जो भी जिस चीज़ पे रख के आप शूट करो वो प्रोडक्ट जो है वो बहुत प्यारी लगे रखी हुई। तो ये वाइट कलर का इस तरीके का रग था और बहुत ही अच्छी प्राइस में लगा हुआ था। नॉर्मली ये छः हज़ार, पाँच हज़ार का ऑनलाइन पेजेस पे बिक रहा होता है तो इसकी क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगी थी कि चलो मैं इसको बेड पे रख के आराम से बैठ के भी शूट कर सकती हूँ। अगर मुझे अनबॉक्सिंग करनी है या किसी प्रोडक्ट की पिक्चर लेनी है या कुछ भी रिव्यू करना है तो ये रग मैंने मंगवाया था उस चीज़ के लिए। कुछ किचन का सामान था और कुछ मेरे शूट के लिए जो चीज़ें चाहिए होती वो उसके अलावा ये मैंने एक मंगवाई थी आ, क्या इसको कहते हैं मुझे नाम नहीं याद आया वॉइस ओवर करते हुए अक्सर मैं भूल जाती हूँ। शावर कैप मंगवाई थी मैंने कि शावर लेने के बाद इससे आप अपने बाल जो है वो अच्छे से रैप वगैरह कर सकते हो। ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की थी और इसके साथ ही ये एक मैंने मंगवाया था ओवन के ऊपर डालने के लिए ये कवर और ये हमारे पास पहले भी था लेकिन ख़राब हो गया था तो मैंने कहा कि चलो मैं ये भी मंगवा लेती हूँ। प्राइस के हिसाब से चीज़ों की क्वालिटी जो है वो काफ़ी अच्छी थी, काफ़ी बेहतरीन थी। अच्छा ये सारी चीज़ें थी। इसके एक छोटा सा ये निकला था, इसको कहते हैं मसाजर। इससे आप अच्छे से फेस वॉश भी लगा के मसाज कर सकते हो और क्लिनजर वगैरह लगा के भी मसाज कर सकते हो। ये बहुत रीज़नेबल प्राइस में लगा हुआ था Daraz पे तो ये भी मैंने मंगवा लिया। अच्छा मैं इसको यूज़ करूँगी तो ही मैं इसका रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और जैसे ही मैं सारा सामान समेट के उठी तो ये तीन पार्सल मुझे और रिसीव हो गए थे। ये मैंने बाद में ऑर्डर किए थे, वो मैंने पहले ऑर्डर किए थे। मैंने कहा कि चलो अब मैंने वीडियो रिकॉर्ड की तो है, साथ में ही इसका भी आपको दिखा देती हूँ कि इसमें जो है वो क्या निकला। बहुत से लोग ये वाला कह रहे थे कि बहुत अच्छा है jewellery organiser, तो मैंने भी मंगवा लिया और वाकई बहुत अच्छा है, बहुत छोटू सा है। इसमें आपने कहीं आना जाना हो तो अपनी सारी ज्वेलरी वगैरह जो है वो छोटी मोटी जो आप डेली पहनते हैं वो रख सकते हो और बहुत ही क्यूट लगा है, एडजस्टेबल भी है। तो मेरी तरफ से ये बहुत ही प्यारा है, बहुत ही मुझे अच्छा लगा और मैंने कहा अच्छा हुआ मैंने मंगवा लिया। मैं बहुत टाइम से देख रही थी लेकिन मैंने फिर ऑर्डर नहीं किया हुआ था, तो इस दफ़ा मैंने इसको जो है वो ऑर्डर कर लिया। उसके अलावा एक ये भी बड़ी मज़े की चीज़ निकली, अगर आप मेरी तरह बहुत ज़्यादा भुलक्कड़ हो, चीज़ों को भूल जाते हो या अक्सर अपनी मेडिसिन जो आपने लेनी होती है वो भूल जाते हो, तो इसमें आप अपनी मेडिसिन वगैरह जो है वो रख सकते हो और आपकी मेडिसिन बिल्कुल सेफ़ रहेगी। इस तरीके से है, इसमें चार्ट बना हुआ है कि आपको मॉर्निंग में लेनी है, इवनिंग में, आफ्टरनून में और नाइट में, जिस तरीके से, और सारा मंडे ट्यूसडे से लेके संडे तक सारा बना हुआ है। Medicine box मुझे बहुत ही अच्छा लगा, इसमें मैंने अपनी मेडिसिन बाद में रख भी ली थी, वो व्लॉग में आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी। और उसके अलावा लास्ट में ये वाला एक पैकेज था, इसमें मैंने क्या मंगवाया था, इसमें मैंने मंगवाया था स्टोरेज बॉक्स। ये है वो स्टोरेज बॉक्स, इसमें आप अपनी ज्वेलरी वगैरह स्टोर जो है वो कर सकते हो। अच्छा मैंने पहले दूसरे डिज़ाइन में मंगवाए थे, अब मैंने इस तरीके का मंगवाया है क्योंकि सामान तो जितना हो उतना ही जो है ना वो इधर उधर हो जाता है, तो ये काफ़ी सेफ़ रहते हैं, आपकी ज्वेलरी भी ब्लैक नहीं होती और इजीली आप इसमें कुछ भी स्टोर कर सकते हो, लाजमी नहीं ज्वेलरी, जो चीज़ भी आप स्टोर करना चाहो। अच्छा ये भी एडजस्टेबल है, इसको भी आप एडजस्ट कर सकते हो जितना आपने स्पेस बनाना हो, जो भी आपने चीज़ रखनी हो। तो ये भी मैं आप लोगों के साथ किसी व्लॉग में शेयर कर दूंगी कि मैंने इस बॉक्सेस में जो है ना वो क्या-क्या सामान जो है वो रखा था।
तो बस आज के पार्सल में यही सब आया हुआ था। अच्छा फैब मार्च के उसमें जनवरी के एंड में मैंने और भी चीज़ें Daraz से मंगवाई थी, तो फ़िलहाल इन तीन पार्सल में से ये तीन चीज़ें निकली जो कि बहुत अच्छी थी। अच्छा, ये Dream catcher जो है आपको नज़र आ रहा है, ये भी मैंने Daraz से मंगवाया था, सब लोग पूछ रहे थे, तो इसका लिंक भी मैं इसी वीडियो में लगा दूँगी। और इसमें जी इस तरीके से फेरी लाइट्स लगी हुई हैं, रात को अगर ऑन करो या वैसे भी रूम में ऑन करो तो बहुत ही प्यारी लगती हैं। इसका क्वालिटी बहुत अच्छी है। ये चाइना से शिप होके आया था तो इसको कुछ दिन लगे थे आने में, लेकिन ये बहुत प्यारा लगता है रूम में। इसमें और भी कलर अवेलेबल थे, लेकिन मुझे कलर बहुत अच्छा लग रहा था। इसको भी आप एडजस्ट करके छोटा बड़ा करके जो है वो वॉल पे हैंग कर सकते हो। तो मैंने इस तरीके से हैंग किया हुआ है और पीछे इस तरीके की इसकी लाइट जो है वो लगी हुई है। बहुत ही प्यारा लगता है रूम में। जो भी आता है सब मुझसे पूछते हैं कहाँ से मंगवाया। अच्छा, ये वाली जो शीट्स हैं ये भी मैंने Daraz से मंगवाई थी, टू फिफ्टी की मुझे ईच मिली थी और दो साइड पे मैंने लगाई हुई हैं। और जहाँ जहाँ से बारिशों की वजह से पेंट उतर गया था वहाँ पे मैंने लगा दी, तो रूम में लुक भी इससे बहुत अच्छी आ रही है और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। तो ये सब मेरे था शॉपिंग हॉल। I hope आपको पसंद आया होगा जी। अल्लाह हाफ़िज़ एवरीवन।